Hello friends, welcome to my channel Chopra's kitchen. तो दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से। तो आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी नाश्ता जो कि आप डेली यूज़ में खाते हैं रोज़ सुबह। भाई अक्सर लोग पराठे खाते हैं डेली, तो आज हम बनाएंगे प्याज का पराठा। तो इसके लिए मैंने एक प्याज लिया है, दो हरी मिर्च लिए हैं और ये मैंने आटा गूंद लिया है। तो आटा कैसे गूंदते हैं इसका आप मेरा वीडियो देख सकते हैं हमारे चैनल पर जाकर, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। थोड़ी सी अजवाइन ली है, नमक लिया है और थोड़ी सी लाल मिर्च ली है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं pyaj ke Paranthe बनाना। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना उसको और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो सबसे पहले हम प्याज को अच्छे से साफ़ कर लेंगे, छिलका उतार कर धोकर फिर इसको हम छोटे टुकड़ों में काट लेंगे, बिल्कुल बारीक बारीक टुकड़ों में, और हरी मिर्च को भी ऐसी काट लेंगे हम। तो अब हमने प्याज को जो है फाइनली चॉप्ड कर लिया है, बारीक टुकड़ों में काट लिया था। तो अब हम paratha बनाना शुरू करते हैं। तो उसके लिए हम पहले पराठे को बेलेंगे, फिर उसमें स्टफिंग करेंगे। अच्छा, इस बात का ध्यान रखना आप कि प्याज में आपको नमक नहीं मिलाना, क्योंकि प्याज में नमक डालते ही प्याज मॉइस्चर रिलीज़ कर देता है, तो फिर हमारा paratha फटने का डर रहता है। तो इसलिए आप नमक को अलग से पराठे पे डालेंगे और ऊपर से फिर प्याज और हरी मिर्च रखेंगे, स्टफ़ करके फिर paratha आप बनाएंगे। तो अब देखिए हम एक आटे की लोई तोड़ लेंगे, जिस हिसाब से आपको साइज़ रखना है आटे का उतनी आप बॉल ले लेंगे एक, और इसको ऐसे ऐसे गोल करना है। और गोल करने के बाद इस पर जो है हम प्लेथन लगा लेंगे, सूखा आटा जो कि प्लेथन बोलते हैं उसे। तो अब हम इसको बेलना शुरू करते हैं। तो पहले जो है इसको हल्का सा हम फैला लेंगे, थोड़ा सा ज़्यादा नहीं फैलाना आपको, हल्का सा फैलाना है। अब हम इस पर एक दो बूंद रिफाइंड ऑयल या जो भी आप ऑयल यूज़ करते हैं वो डाल देंगे। अब ये हमने ऑयल इस पर फैला लिया था। अब हम इस पर नमक छिड़क देंगे स्वाद अनुसार, जितना आपको नमक खाना है उसके हिसाब से आप छिड़क देंगे। थोड़ी सी लाल मिर्च छिड़क देंगे और थोड़ा से अजवाइन के दाने हैं ये कैरम सीड्स, इसको यहाँ छिड़क देंगे। अब इसको हम फैला लेंगे चारों तरफ, ऐसे करके फैला लेंगे। अब हम इसमें प्याज जो है, प्याज की स्टफिंग भरेंगे। थोड़े से प्याज डालने हैं आपको, ज़्यादा प्याज नहीं डालने वरना paratha फट सकता है। और साथ में इसमें 2-3 हरी मिर्च भी हम डाल देते हैं।
अब ये हमने स्टफिंग भर दी है, अब हम इसे पैक कर लेंगे। और ये हमारा जो है देखिए ऐसे करके इसको हमने पैक कर लिया है। अब हम इसको बेलना शुरू करेंगे। फिर से हम इस पर प्लेथन लगाएंगे और हम इसको ऐसे करके धीरे धीरे करके बेल लेंगे। थोड़ा सा हल्के हाथ से बेलना है ये, क्योंकि प्याज इसमें है भाई, प्याज में से पानी होता है तो ये फट भी सकता है। तो इसको हल्के हाथ से आप बेल लेंगे जिससे कि ये फटे ना। अब हमने जो है तवा रख लिया था, तवा गरम है हमारा, अच्छे से गरम तवा है। अब हम अपना प्याज का पराठा जो हमने बेला है ये अच्छे से, अब इसको इस पर हम डाल देंगे और इसको एक साइड से हम लगभग आधा एक मिनट सेक लेंगे, फिर हम इसको पलट देंगे। गैस की फ्लेम हम इस टाइम हाई कर देंगे जिससे कि तवा अच्छे से गर्म हो जाए। अब ये हमारा एक साइड से देखिए हल्का हल्का सिक चुका है। अब हम इसे पलट देंगे पलटे की मदद से। अब हम दूसरी साइड से भी इसको हल्का सा सेक, फिर हम इसको दोबारा पलट देंगे। तो हमारा दूसरी साइड से भी सिक गया है अच्छे से, देखिए ये हल्का हल्का सिक चुका है। अब एक बार फिर हमने पलट दिया है। अब हम इसको वापस पलट लेंगे। अब हम इस पर घी लगाएंगे सेकने के लिए इसे, और ये घी हमने अप्लाई कर दिया है। अब हम इसको पलट देंगे। अब हम इसको दूसरी साइड भी थोड़ा सा घी इस पे लगा लेंगे जिससे ये अच्छे से दोनों साइड से सिक जाए और बिल्कुल करारा पराठा बनेगा। बहुत टेस्टी लगता है प्याज का पराठा। आप इसे नाश्ते में कभी भी खा सकते हैं, दोपहर को भी खा सकते हैं और बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है ये। अब देखिए क्या कलर आया, बिल्कुल करारा पराठा बनाया, बिल्कुल ब्राउन कलर का पराठा है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा ये और बिल्कुल सही बना है। देखिए कहीं से भी थोड़ा बहुत ये टूट सकता है, देखिए यहाँ से ये मैं दिखा रहा हूँ आपको, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि प्याज में थोड़ा सा मॉइस्चर होता है, फट जाता है पराठा आपका, तो इसका आपको ध्यान रखना है। तो देखिए ये पराठा हमारा अच्छे से सिक चुका है। अब हम इसे उतार लेते हैं प्लेट में। तो चलिए अब हम एक paratha और बना लेते हैं और गैस को सिम कर देंगे। अब तो चलिए अब हमने एक पेड़ी और ले ली है। अब हम एक paratha और बेल लेते हैं। आपको फिर से ऐसे ही करना है, इसको हल्का सा फैला लेना है और जब ये हल्का सा फैल जाएगा तो इस पर हल्का सा हम एक दो बूंद ऑयल इस पर स्प्रेड कर लेंगे। अब इस पर हम थोड़ा सा नमक स्प्रिंकल करेंगे। ये देखिए, नमक मैंने इस पर डाल दिया है, थोड़ी सी लाल मिर्च और थोड़े से अजवाइन के दाने। अब हम थोड़ा पहले इसको फैला लेंगे। हम इसको फैलाने से ये होता है कि नमक जो है इवनली सब जगह पहुंच जाता है और पराठे का टेस्ट सब जगह से सेम लगता है। अब हम इस पर फिर से Onion अपने रख देंगे और साथ में 1 2 3 हरी मिर्च के टुकड़े इसमें रख देंगे और इसको बंद कर लेंगे हम फिर से ऐसे करके इसे बंद कर लेंगे आप। और अब इसको हम फिर से बेल लेंगे। थोड़ा कुछ सावधानी रखनी है, हल्के हाथ से बेलना है, ज़्यादा जोर लगाएंगे तो paratha आपका फट सकता है। तो इस बात का ध्यान रखना है कि हल्के हाथ से आप इसको बेलें। ये भी हमारा paratha बेल चुका है, बिल्कुल देखिए गोल paratha बेला है मैंने। तो चलिए अब इसे भी सेक लेते हैं। अब इसे भी हम सेक लेंगे। तवे पे इसको डाल दिया है मैंने। गैस को हाई कर लेंगे हम इस टाइम। एक साइड से वैसे ही इसको सेकना है आधा मिनट लगभग, फिर इसको हम पलट देंगे। तो अब एक साइड से हमने इसे सेक लिया है, अब दूसरी साइड से भी हम सेक लेंगे। थोड़ा थोड़ा दोनों साइड से सेकना है हमें। फिर इसको पलट के हमें घी लगाकर सेकना है, तो जिससे कि paratha ये हमारा बिल्कुल करारा हो जाएगा, ब्राउन paratha बनेगा। बहुत अच्छा लगता है खाने में ये paratha. एक बार और पलट लिया मैंने। अब हम इस पर ऑयल लगा देंगे थोड़ा सा और इसको फैला देंगे हम चारों तरफ, पलट देंगे इसे। अब हम थोड़ा सा ऑयल और लगाएंगे दूसरी तरफ और इसको किसी चम्मच की सहायता से सेक लेंगे। ऐसे करने से नीचे से paratha जो है इवनली सिकता है। तो इसको हम ऐसे करके सेक लेते हैं। तो अब हम इसको भी पलट लेते हैं। देखिए ये भी बहुत अच्छे से सिक चुका बना है, बिल्कुल करारा paratha बना है। तो अब हम इसको नीचे से भी सेक लेंगे अच्छे से।
तो अब ये भी हमारा paratha सीख चुका है अच्छे से। अब इसको भी हम प्लेट पे सर्व कर लेंगे और इस पर देसी घी लगाकर या मक्खन लगाकर हम इसको खाएंगे। तो पराठे हमारे बनके तैयार हैं। अब हम इस पर थोड़ा सा देसी घी लगा देंगे और paratha बहुत ही करारा बना है, बहुत टेस्टी बना है। तो आप भी बनाइए और खाइए और चैनल को Subscribe कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और चैनल को Subscribe करना ना भूलिए। Thank you and bye bye.